Cancer एक ऐसा नाम जिसे सुनते ही हमारे शरीर में सिहरन सी पैदा हो जाती है। जिस इंसान को cancer का बीमारी होता है वो इंसान शारीरिक रूप से बीमार तो होता ही है, मानसिक रूप से भी विकलांग हो जाता है। आज अगर हम मॉडर्न साइंस की बात करें तो हर रोज़ cancer को लेकर एक नया शोध हमारे बीच आ रहा है, लेकिन अगर इसके कारण की बात करें तो अभी तक मॉडर्न साइंस इसका एग्जैक्ट कारण नहीं बता पाया है। लेकिन हर रोज़ कोई ना कोई नया कारण हमारे बीच आता ही है। मॉडर्न साइंस की माने तो सूरज से लेकर पानी तक हर चीज़ को cancer का कारण बता चुका है, लेकिन क्या है इसका कारण हम आज संक्षेप में जानने की कोशिश करेंगे। आयुर्वेद के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि क्या होता है cancer, कैसे होता है cancer और कैसे इससे बचा जाए। Cancer की बात करें तो हर इंसान के अंदर cancer के सेल्स होते ही हैं, यानी दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसके अंदर cancer के सेल नहीं होंगे। सिर्फ वही इंसान के अंदर cancer का सेल नहीं हो सकता है जो इंसान मरा हुआ हो, क्योंकि मरे हुए इंसान के अंदर डेड सेल्स होते हैं जिससे कि cancer के सेल्स भी मर जाते हैं। मेरा ये बताने का मतलब सिर्फ इतना है कि जो सेल या जो चीज़ दुनिया के हर इंसान में हो उससे आखिर कैसा डरना। तो सबसे पहले आप cancer से डरे नहीं, उसके बारे में समझें और फिर कैसे उससे बचना है इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में आगे बताते रहेंगे। अब हम आगे जानने की कोशिश करते हैं कि cancer होता क्या है, क्या है इसका कारण। ये तो आप सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में ब्लड वेसल्स होते हैं जिससे कि हमारे शरीर में ब्लड का फ्लो यानी ब्लड का संचार सही रूप से होता है, जो हमारे शरीर के सेल्स को चार्ज रखता है। लेकिन हमारे कुछ गलत आदतों की वजह से, गलत लाइफस्टाइल की वजह से या गलत खान पान की वजह से इस ब्लड फ्लो करने की क्रिया में, यानी इस ब्लड वेसल में ब्लड फ्लो करने की क्रिया में दिक्कत आने लगती है। अब इसी चीज़ को हम एक चार्ट के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं। ये आपको चार्ट हमारे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अब आप ये मान लीजिए कि ये जो हमारा ऐसे जो दो लाइन हमने बनाया है, ये मान लीजिए कि ये ब्लड वेसल है जिससे कि ब्लड फ्लो करता है। एक नॉर्मल इंसान में ब्लड फ्लो तेजी से करता है एक अपने नॉर्मल स्पीड पे। लेकिन मान लीजिए कि आप कुछ गलत खान पान, ये विज्ञान भी बता चुका है, गलत खान पान की वजह से या फिर केमिकल कुछ जो हम लेते हैं उसके केमिकल जो रिएक्शंस करते हैं हमारे शरीर में, उससे हमारे खून में एक ऐसी स्टिकी चीज़ यानी कि चिपचिपापन एक ऐसा पैदा हो जाता है जो कि हमारे ब्लड को फ्लो करने में जो नॉर्मल स्पीड होना चाहिए उसमें दिक्कत पैदा करता है। और ये एक कोलेस्ट्रॉल का भी कारण होता है, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं cancer की, तो हम आपको इस पे बताएंगे। तो जब ये चिपचिपा चीज़ पैदा होता है या गलत लाइफस्टाइल की वजह से हो, गलत खान पान की वजह से हो या फिर हमारे गलत आदतों की वजह से हो, जब यही ब्लड जैसे आप ये चार्ट में देख रहे हैं कि जब यही ब्लड वेसल में ब्लड फ्लो करने की क्रिया में दिक्कत आती है तो हमारे सेल्स डैमेज होने लगते हैं, यानी कि ब्लड फ्लो उस नॉर्मल स्पीड में नहीं कर पाता है जितनी स्पीड में करना चाहिए, और फिर हमारे बॉडी के जो सेल्स हैं वो डैमेज होने लगता है। तो आप देख लीजिए, मान लीजिए जरा सा हम सोचते हैं कि यहाँ पे एक सेल डैमेज हो गया, जो वहाँ पे आपको यहाँ पे एक सेल डैमेज दिखेगा, लेकिन ये तो आप सब सुने होंगे कि cancer के सेल मल्टीप्लाई होते हैं। तो अब क्या होगा कि यहाँ पे अगर एक सेल डैमेज हो गया, ब्लड को फ्लो करना चाहिए, लेकिन वो फ्लो करने से उसको वो सेल क्या करेगा, रोक रहा है। ऐसे ही करके दूसरा सेल डैमेज होगा, तीसरा सेल डैमेज होगा, चौथा सेल डैमेज होगा, और ऐसे ही मल्टीप्लाई होते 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 एक समय ऐसा आएगा कि जब अनकाउंटेबल नंबर, यानी कि जिसको हम गिनती में नहीं ले सकते हैं, इतने सेल्स डैमेज होते चले जाएंगे कि यहाँ पे एक ब्लॉकेज पैदा हो जाएगा, जिससे कि हमारा ब्लड फ्लो नहीं कर पाएगा हमारे ब्लड वेसल में। तो जब यही ब्लड फ्लो नहीं कर पाएगा तो यहीं से शुरू होता है हमारे बीच कारण cancer का। तो जब ब्लड फ्लो नहीं करता है तो फिर ये ट्यूमर में चेंज हो जाता है। ट्यूमर यानी जिसको बोलचाल की भाषा में आपके शरीर में इसका सिम्टम्स दिखेगा, गांठ बन जाएगा, घाव बन जाएगा। तो ये सारे इसके कारण होते हैं। और जब यही ट्यूमर पैदा होगा तो फिर ट्यूमर से आगे चल के cancer हो जाते हैं और ये cancer के सेल्स मल्टीप्लाई होते हैं। अब आप जरा सोचिए, होगा क्या कि जब इधर से ब्लड फ्लो कर रहे हैं और यहाँ पे ट्यूमर हो गया तो ब्लड फ्लो वहाँ कर ही नहीं पाएगा, लेकिन ब्लड कोशिश करेगा फ्लो करने का, इससे क्या होगा कि ट्यूमर ब्रेक करेगा, यानी कि टूटेगा, और टूटकर फिर वो शरीर के अलग-अलग हिस्सों में वो जाता है, जिससे कि वो और फिर उसका क्रिया ट्यूमर का बराबर रहेगा, जैसे कि वो सेल्स मल्टीप्लाई करेगा, वहाँ पे भी दूसरे शरीर के दूसरे हिस्से में भी ट्यूमर पैदा करेगा, जिससे कि एक समय ऐसा आता है जिसको कि हम लोग cancer में स्टेज वन, स्टेज टू बोलते हैं। तो वैसे ही वो शरीर के दूसरे दूसरे हिस्सों में फिर ट्यूमर पैदा शुरू करना शुरू कर देता है और फिर cancer पूरे शरीर में धीरे धीरे फैल जाता है। तो अब हम आपको बताते हैं आज के टॉपिक के बारे में कि क्या मछली खाने से cancer होता है या नहीं। ये तो आप सभी जानते हैं कि पटना नगर निगम ने मछली खाने पर बैन कर दिया है, मछली पर बैन कर दिया है। और इससे ये खबर जैसे ही पता चला लोगों के बीच में, पूरे देश में आग की तरह फैल गई। लोग डर गए कि आखिर वो मछली खाएं कि नहीं खाएं, अगर खाते हैं तो क्या उनको भी cancer हो जाएगा। तो अब हम आपको बताते हैं कि इसके पीछे का सच्चाई क्या है। medical science ने आज ये प्रूव कर दिया है, यानी हेल्थ डिपार्टमेंट और फूड एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट ने ये प्रूव किया है कि मछली से कुछ ऐसी केमिकल पैदा हो रही है जो कि cancer के बीमारी को बढ़ावा दे रही है।
हालांकि अभी पहले सैंपल में ये सिर्फ वेस्ट बंगाल और आंध्र प्रदेश से आ रही मछलियों के बारे में ही पता चला है कि इन मछलियों में ऐसे केमिकल हैं जिससे कि जो cancer की बीमारी को बढ़ावा दे रहा है। वैसे medical science ने तो आज प्रूफ किया है कि मछली खाने से cancer पैदा होती है, लेकिन आयुर्वेद की माने तो आयुर्वेद तो काफ़ी साल पहले, काफ़ी कितने सौ साल पहले ही ये बोल चुका है कि मछली खाने से cancer पैदा होती है। अगर medical science की माने तो आज मछली में formalin नाम की केमिकल मिली है जो cancer की बीमारी को बढ़ावा दे रहा है। जी हाँ, formalin नाम की केमिकल मिली है जो cancer की बीमारी को बढ़ावा दे रहा है। लेकिन सिर्फ मछली ही नहीं, आयुर्वेद तो ये भी कह चुका है कि रेड मीट यानी कि बीफ, लैम्प, पॉर्क और मटन, जिसमें कि रेड मीट होते हैं, इसको खाने से भी cancer की बीमारी फैलता है। Cancer की बीमारी हमारे बीच इस ये भी रेड मीट और मछली दोनों ही cancer की बीमारी का हमारे बीच में एक बहुत बड़ा कारण है। तो इस वीडियो में आप अभी तक ये जान ही चुके हैं कि मछली और मटन दोनों ही cancer की बीमारी को बढ़ावा देता है। यानी कि अगर और अगर इस बीमारी में डेथ रेशियो की बात करें तो वो इतना भयावह है कि लोग सोचकर ही डर जाते हैं। यानी कि cancer सभी बीमारियों का सुपरस्टार कह सकते हैं आप इसको। और इस बीमारी से आज के डेट में जो सबसे ज़्यादा हेल्दी लाइफस्टाइल जीते हैं यानी हमारे फिल्म अभिनेता, वो भी अछूते नहीं हैं। और अगर फिल्म अभिनेताओं में इस बीमारी का फेहरिस्त देखें तो वो भी काफ़ी लंबा है, जैसे कि Rajesh khanna, 2017 में Vinod khanna के बारे में भी पता चला था कि उनको cancer है। 2018 यानी पिछले साल Irfan Khan भी cancer के चपेट में आए हैं और अभी वो विदेश में अपना इलाज करा रहे हैं। Actress Sonali bendre, actress Manisha koirala और अब आयुष्मान खुराना की पत्नी Tahira kashyap भी इस बीमारी की चपेट में आ चुकी हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए पिछले कुछ सालों में ऐसे भी कुछ bollywood stars हैं जिन्होंने कि शाकाहारी खाना को यानी शाकाहार यानी कि वेज फूड को तरजीह दिया है, जिसमें जैकलिन फर्नांडिस, सोनाक्षी सिन्हा, आमिर खान, सोनम कपूर हैं और शाहिद कपूर तो पहले से ही शाकाहारी हैं। और ये लिस्ट दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। तो कुल मिलाकर देखें तो शाकाहारी खाना, शाकाहार तो एक उपाय है ही cancer से बचने का, लेकिन आप अपने लाइफस्टाइल में भी कुछ बदलाव कर सकते हैं, जैसे कि एक्सरसाइज करें, योगा करें, दौड़ें, जिससे क्या होता है कि हमारे ब्लड में ऑक्सीजन का संचार समुचित रूप से होता है। और ये विज्ञान भी पहले ही बता चुका है कि अगर ऑक्सीजन का फ्लो आपके ब्लड में सही से होगा, ये ट्यूमर को ख़त्म करता है। लेकिन अगर आप मांसाहारी खाते हैं, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं और अगर आप इस वीडियो को देखकर या, या फिर पिछले लास्ट टाइम से कुछ ऐसा medical science के कुछ ऐसे जो सर्वेज आए हैं उसको देखकर अगर डर रहे हों, तो हम आपको कहना चाहते हैं कि डरे नहीं। आप हर चीज़ में एक संतुलन बनाकर रखें, संतुलित भोजन करें, संतुलित एक समुचित रूप से आप व्यायाम करें, पानी भी सही रूप में लें, क्योंकि किसी भी चीज़ का ज़्यादा होना, अति होना बीमारी को पैदा करता है। तो हम आपको यही कहना चाहेंगे कि न ज़्यादा योगी बने, न ज़्यादा भोगी बने। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं या फिर कभी आप कुछ ज़्यादा फ्राइड फूड खा लेते हैं तो आप इसमें बैलेंस बना कर रखें। बैलेंस यानी कि जिस दिन आप खाएं उसके ठीक अगले सुबह आप एक्सरसाइज करें, योगा करें, कपालभाति करें, अनुलोम विलोम करें। इससे क्या होगा कि शरीर में ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन का संचार होगा और ज़्यादा से ज़्यादा फिर सही मात्रा में पानी भी पिएं। इससे हमारे पोर्स खुलेंगे, हमारे ब्लड फ्लो को करने में ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी। तो इन सब से हमारे बीच में एक संतुलन बना रहेगा, हमारे बॉडी में संतुलन बना रहेगा, ट्यूमर बनने के चांसेस बिल्कुल ही कम हो जाएंगे। तो अगर इस बीमारी से बचने की बात करें तो इसमें आप इसके लिए आप अपने खाने में हरी पत्तेदार सब्जियां, फ्रूट्स भी ले सकते हैं। साफ़ खाना खाएं, घर का बना खाना खाएं। साइट्रिक फ्रूट्स आप ले सकते हैं, जैसे कि ऑरेंज हो गए, मौसमी हो गए, इन सब के जूस आप ले सकते हैं। एप्पल्स, बनानाज, ये सभी खाएं। हमारे शरीर में ब्लड का फ्लो, ब्लड का संचार सही रूप से होता है, सेल्स भी चार्ज रहता है। पानी भी नियमित अंतराल पर पिए, नियमित रूप से पिए। पानी कितना पीना चाहिए इसके लिए भी हमने अपने वीडियो में एक वीडियो अलग से डाला हुआ है, जिसको कि अभी हम नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको डाल देंगे। उस पर भी जाकर आप देख सकते हैं कि कैसे पानी पीना चाहिए, कब पीना चाहिए, कितना पीना चाहिए। उसके लिए भी आप वो वीडियो ज़रूर देखें जा करके। तो और हर चीज़ में संतुलन बनाकर रखें, एक्सरसाइज करें, सही खाना खाएं, सही खान पान रखें, अपना लाइफस्टाइल सही रखें। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। आशा करता हूं कि आपको हमारा आज का ये जानकारी बहुत सही लगा होगा। अगर सही लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारी अगर आप पाना चाहते हैं आगे भी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी दबाएं।